अस्सलाम वालेकुम welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ फिर से हाजिर हूँ लेकर बाब नंबर ट्वेल्व बर्क के एमसीक्यू टाइप क्वेश्चंस। तो चलिए चलते हैं पहले सवाल की जानिब। बरक़ी चार्ज की इकाई या फिर बरक़ी चार्ज की पैमाइशी इकाई या फिर एसआई इकाई भी कह सकते हैं। बरक़ी चार्ज की जो है एसआई इकाई है कूलम, ओके। उसके बाद है मौसल में बरक़ी मुज़मर फ़र्क। मुज़मर फ़र्क से हम नापते हैं volt, okay, volt V coulomb C. इसके अलावा बरक़ी रो की ऐसा इकाई है एम्पियर ए, ओके। तो बरक़ी रो, मुज़मर फ़र्क, बरक़ी चार्ज, ये आपने बराबर अच्छी तरह से जहन में रखना है, कंफ्यूज नहीं करना है इनमें, okay. Next question number four, मौसल में इलेक्ट्रॉनों के बहाव की मुखालिफत। मुखालिफत का मतलब है मुज़ाहिमत, है ना, अगेंस्ट, अगेंस्ट जाना, अपोज करना। मौसल में इलेक्ट्रॉनों के बहाव की मुखालिफत कौन करता है, कौन सी चीज़ करती है खासियत, उसको हम कहते हैं मुज़ाहिमत या फिर रेजिस्टेंस, ओके, जिसको हम आर से जाहिर करते हैं। एक बरक़ी सर्किट में प्लग या कुंजी या बंद स्विच के तौर पर इस्तेमाल की जाने वाली अलामत। तो ये खुला हुआ स्विच है, ये भी नहीं है, ये तो बैटरी है, तो option D correct, okay. Option D क्या है, बंद स्विच। बंद स्विच को इस तरह से आता है और खुले हुए स्विच को इस तरह से आता है, ओके। नेक्स्ट, वो अल, वो आला जो बरक़ी रो की पैमाइश करता है, कौन सा आला, एमीटर। एमीटर बरक़ी रो की पैमाइशी आला है। नेक्स्ट, दो का दो कूलम चार्ज को 12 वोल्ट मुज़मर फ़र्क वाले दो नुक्तों के आर पार हरकत कराने में कितना काम किया जाएगा। ये आपकी बुक में ऑलरेडी हल शुदा है, तो मैं आपको रेफरेंस के लिए मैं यहाँ पर हल करके नहीं दिखाऊंगी, बल्कि आपको यहाँ पर ही दिखाना चाहूँगी, ओके। तो पेज नंबर 108, मिसाल 12.2।
यही सवाल है, ओके। तो चार्ज क्यू की मकदार जो मुजमर फ़र्क में ट्वेल्व वी दी गई है, दो नुक्तों के दरमियान बहती है चार्ज क्यू मुजमर फ़र्क ए, और दो नुक्तों के दरमियान कितना चार्ज बह रहा है? Twelve sorry two coulomb two coulomb charge बह रहा है। तो हमारी मसावत हमने कौन सी इस्तेमाल करनी है? वी बराबर W by Q okay. V यहाँ पर मुजमर फ़र्क है, डब्ल्यू वर्क डन, ओके, कितना काम किया गया वो देखना है ना। तो ये V बराबर W by Q को हम कैसे लेंगे? W बराबर वर्क डन हमने काम मालूम करना है, तो किया गया काम W बराबर V into Q, तो V की वैल्यू Q की वैल्यू, ओके, ट्वेल्व टू ज़ा ट्वेंटी फोर जे, ट्वेंटी फोर जूल काम है ना, तो जूल आएगा इसकी इकाई। तो यहाँ पर ऑप्शन में से कौन सा करेक्ट है? ये फॉर्मूला आपने कौन सा यूज़ करना है? W बराबर V into Q, ये वाला फॉर्मूला यूज़ करना है, ओके। फॉर्मूला जो ओम का कुलिया बयान करता है, ओम का कुलिया V बराबर I R. मुहसिल का दर्जा हरारत बढ़ जाए तो इसकी मुज़ाहिमत क्या होती है? बढ़ जाती है, यकसां रहती है, कम हो जाती है, या फिर मुज़ाहिमत दर्जा हरारत पर मुनहसिर नहीं होती। तो मौसिल का दर्जा हरारत, मौसिल की मुज़ाहिमत जो है दर्जा हरारत पर मुनहसिर नहीं होती है। तो ऑप्शन क्या है? डी करेक्ट है। अगर एक ओम बराबर एक वोल्ट बटा एक एम्पियर हो तो क्या बराबर एक जूल बटा एक कूलम होगा? तो एक जूल बटा एक कूलम एक वोल्ट बराबर होता है, ओके। एक वोल्ट बराबर एक जूल बटा एक कूलम। नेक्स्ट, एक बरकी सर्किट में लगे फ्यूज़ पर एट एम्पियर दर्ज है, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि इस फ्यूज़ की हद एट एम्पियर तक ही है, ओके। तो जो भी वैल्यू लिखी होती है उसका मतलब क्या है? इस फ्यूज़ की हद उतनी ही है, इतना होता है उसकी वैल्यू। ऐसा नहीं कि वो फ्यूज़ एट एम्पियर से कम पर काम करता है या फिर ज़्यादा करंट पर काम करता है या फिर सिर्फ एट एम्पियर तक ही काम करता है, ऐसे कुछ नहीं, बल्कि उसकी हद है, हद दी जाती है उसकी कि उस फ्यूज़ की हद एट एम्पियर है। ऑप्शन बी, किसी मौसम में बहने वाले करंट मुनहसर होता है वोल्टेज और मुज़ाहिमत पर, ओके। मुज़मर फ़र्क को ज़ाहिर करने वाला फॉर्मूला मुजमर फ़र्क यानी वी, राइट, वी बराबर डब्ल्यू बाई क्यू, ये वाला फॉर्मूला। ओके, नेक्स्ट, बरक़ी पावर की तिजारती इकाई। तिजारती इकाई जो है नॉर्मल एसआई इकाई से अलग होती है, थोड़ा डिफरेंट, तो वो ज़्यादा उसका यूनिट में लिया जाता है तो किलो वाट है उसकी। Okay, next, one by five ampere, sorry one by five ohm मुज़ाहिमत रखने वाले पाँच मुज़ाहिमों से ज़्यादा से ज़्यादा कितनी मुज़ाहिमत हासिल कर सकते हैं? तो इसको हम क्या कहेंगे, पाँच मुज़ाहिमे हैं, one by five, one by five. बेटा यहाँ पर देखिए रेजिस्टेंस को फ्रैक्शन में दिया गया है एक बट्टा पाँच में, तो ये क्या होगा, ये है one by R, one by R बराबर पाँच है ना, तो one by five plus one by five plus one by five plus one by five plus one by five. Okay, one two three four five. तो इस तरह से अब हमने क्या करना है, एल सी एम एज इसको पाँच लेना है और one two three four five ये हो गया पाँच, फाइव बाई फाइव मतलब कि one, okay, one by one यानी वन, वन ओम हमारा आंसर आता है। Okay, one by R is equal to one by one, R is equal to या फिर आ, मतलब वन ओम आता है हमारा जवाब। तो इस तरह से यहाँ पर ऑप्शन डी करेक्ट है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, नाइक्रोम के तार के लिए एक ग्राफ दिया गया है, इसका सही बयान। तो यहाँ पर एक ग्राफ है, देखिए यहाँ पर करंट एम्पियर में और वोल्ट में मुजमर फ़र्क वोल्ट में। ओके, तो R one R two R three तीन रेजिस्टेंस है, तो इसमें से करंट कहाँ कैसे बढ़ता है ये दिया गया है। तो इसके लिए पहले करंट यहाँ ज़्यादा होगा, फिर आर वन में, are to में थोड़ा कम होगा। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट, बर्की सर्किट में बार बार मुजाहिमत तब्दील करने वाले को क्या कहते हैं? रियोस्टेट। ये मॉडल पेपर में भी था, राइट। एक हाजिज़ की बरकी मुजाहिमत, हाजिज़ मतलब उसकी बरकी मुजाहिमत बहुत ज़्यादा होती है। दिए गए किसी भी धाती तार में बरकी मुजाहिमत मुनहसर नहीं करती, उसकी मोटाई पे, उसकी साख्त पे, उसकी मादे की नौइयत पे, उसकी लंबाई पे, तो किस पे नहीं करती?
उसकी मोटाई पे करती है, उसकी साख्त पे नहीं करती ना। ओके, तो इनमें से कौन सी गैर मुतल्लिका जोड़ी है? हाँ, ये बरकी सेल ही है, करेक्ट। ये बरकी मुज़ाहिमा ही है, ये खुला हुआ स्विच नहीं है, बंद स्विच है, और ये बरकी बल्ब है। तो ऑप्शन सी हमारा गैर मुतल्लिका जोड़ी है। ओके, बरकी पावर उल्टा मुतनासिब होता है किसका? मुज़ाहिमत का। उसके अलावा बरकी तवानाई की तिजारती इकाई किलो वाट घंटा, किलो वाट आवर। ज़ैल में से कौन सी गैसें बरकी बल्ब में भरी जाती है? आर्गन और नाइट्रोजन। ओके, नेक्स्ट, एक किलो वाट कितना होता है? एक किलो वाट होता है three point six into ten raise to six joule. एक किलो वाट आवर, हाँ सॉरी। बरकी इस तरीका गर्म करने वा, वाला या फिर गर्म होने वाला मादा कौन सा है? नाइक्रोम। जूल के कानून का ज़ाबिता H is equal to I square R T. एक बरकी बल्ब का फिलामेंट 10 मिनट के लिए 0.5 एम्पियर का करंट हासिल करता है। सर्किट में बहने वाले बरकी चार्ज की मिकदार का पता लगाइए। तो ये आपकी बुक में जो है पेज नंबर 106 पर है ये सवाल, देखिए यही सवाल है। उसके बाद ये देखिए हम क्लास में भी सॉल्व कर चुके हैं इसको बार बार। तो 10 मिनट वक्त दिया गया है और करंट जो है 0.5 एम्पियर, तो हमने करंट को 10 मिनट को जो है सिक्सटी सिक्स हंड्रेड सेकेंड में लेना है। ओके, तो मसावात आई बराबर क्यू बाई टी से क्यू की वैल्यू क्यू बराबर I T लेना है। तो इसके बाद इसको मल्टीप्लाई करने से हमको 300 कूलम्स का जवाब आ जाता है। ओके, ऑप्शन सी। वो काम जो किसी इकाई चार्ज को एक नुक्ते से दूसरे नुक्ते तक ले जाने के लिए किया जाता है उसको हम क्या कहते हैं? बरक़ी मुज़मर फ़र्क। धात में बहने वाली बरक़ी रू उसके सिरों के मुज़मर फ़र्क के साथ सीधे तनासुब में होती है, बशर्ते कि उसका दर्जा हरारत यकसां रहे। ये कौन सा कुलिया है? ओम का कुलिया। वो वो अवामिल जिन पर मौसिल की मुज़ाहिमत मुनहसिर है, मौसिल की लंबाई, मौसिल के क्रॉस सेक्शन, मादे की नौनियत, ये सब, ये तीनों पे ना, तो ये सब। लास्ट क्वेश्चन, एक बरक़ी लैंप की मुज़ाहिमत 20 ओम है तो मौसिल की मुज़ाहिमत 4 ओम है, इनको सिलसिलावार तरतीब में जोड़ा गया है। सर्किट की कुल मुज़ाहिमत क्या होगी? 24 ओम। तो सिलसिलावार इसमें है ना, तो सिलसिलावार में क्या होता है?
इसको इससे जमा किया जाता है। बस आर बराबर one R one plus R two twenty plus four twenty four okay तो आज के लिए इतने ही सवालात थर्टी वन क्वेश्चंस इंशाल्लाह। और इसके अलावा जो है इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस जो मैंने पहले पोस्ट किए थे, वहाँ पर भी आपको बर्क से रिलेटेड MCQ टाइप क्वेश्चन मिलेंगे। उनको भी देखिएगा, इन पर भी ध्यान दीजिएगा, दोनों की अच्छी तरह से इम्तिहान की तैयारी कीजिएगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, देखते रहिए green crystal अगले वीडियो के लिए। जज़ाकल्लाह खैर।